हे दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube चैनल Dear Guruji पर। सो गाइज़ यहाँ पर लोग जुड़ जाएं तब तक मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बता देता हूँ कि अगर आपने अभी तक UNACADEMY का जो लर्निंग ऐप है उसको डाउनलोड नहीं किया है तो आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा मैं वहाँ पर एक एजुकेटर भी हूँ, तो आप हमको वहाँ पर फॉलो भी कर सकते हैं। फॉलो करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा मेरे प्रोफाइल का, वहाँ पर क्लिक करके आप हमको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस टेस्ट को। तो जैसा कि मैंने आप सबको भी थोड़ी देर पहले इन्फॉर्म कर दिया था कि अभी आपको मिल जाएगा ये जो टेस्ट है, तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। ओके, हेलो हाय, काफ़ी सारे लोग के हेलो हाय आ रहे हैं, तो सबको मैं कमेंट बॉक्स के ज़रिए यहाँ पर इन्फॉर्म करता रहूँगा कि जो चीज़ें चल रही हैं सबको मैं सबके ग्रीटिंग्स भेजता रहूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, पहले टेस्ट को। तो पहला क्वेश्चन आप सबके सामने यहाँ पर है, हेमिस गोम्पा नामक मठ कहाँ स्थित है? चलिए इसका जवाब दीजिए, हेमिस गोम्पा नामक मठ कहाँ पर स्थित है? देखिए भारतीय संस्कृत मैंने आज यहाँ पर टॉपिक रखा है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं रखे हैं, बट जो भी रखे हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन है भाई, हेमिस गोम्पा नामक मठ कहाँ पर स्थित है? चलिए लोगों के आंसर आने शुरू हो गए हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ जो हेमिस गोम्पा नामक मठ है वो हमारा लद्दाख में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर इसका जो डी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हेमिस मठ जो है ये बेसिकली जम्मू कश्मीर में लेह से लगभग 45 किलोमीटर दूर लद्दाख में एक कस्बा है जिसे हेमिस कहते हैं, और यहाँ एक बड़ा तथा आकर्षक मठ है जिसे हम लोग हेमिस मठ या हेमिस गोप्पा मठ या गोम्पा मठ कहते हैं। समझिए। चलिए जितने भी लोगों ने बोला लद्दाख वो लोग बिल्कुल करेक्ट हैं। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ा जाए। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर दो है, घूमर नृत्य लोक नृत्य है। घूमर लोक नृत्य जो है वो कहाँ का लोक नृत्य है आपको बताना है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है और जैसा मैंने उम्मीद किया था सभी लोग इसका सही आंसर देंगे, तो लोग बिल्कुल करेक्ट आंसर इसका दे रहे हैं। घूमर जो लोक नृत्य है वो बेसिकली बहुत ही लोकप्रिय लोक नृत्य है, बहुत ही फेमस है और बेसिकली ये स्त्रियों द्वारा किया जाने वाला एक नृत्य है। चलिए इतना हिंट दे दिया, चलिए बहुत अच्छी बात है। सब लोग बोले राजस्थान ऑप्शन बी, तो इसका बिल्कुल जी हाँ ऑप्शन बी जो लोग बोले हैं वो बिल्कुल करेक्ट है। घूमर जो है वो राजस्थान का एक अत्यंत लोकप्रिय नृत्य है जिसमें केवल स्त्रियां ही भाग लेती हैं। लहंगा पहने जब महिलाएं विशिष्ट शैली में नाचती हैं तो उनके लहंगे का जो घेरा है और हाथों का जो संचालन है वो अत्यंत आकर्षक होता है। आप लोगों ने देखा होगा पद्मावत जो मूवी है आपने देखा होगा, वहाँ पर घूमर सॉन्ग भी है, उसी में घूमर लोक नृत्य किया गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन आप सबके सामने है, मोहिनीअट्टम नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? यूपी ट्रिपल एस सी राजस्व लेखपाल में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, आप देख सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर थ्री का अब आपको देना है आंसर। चलिए यहाँ पर थोड़ा सा समय आपको दिया जाता है आंसर देने के लिए। जितने भी लोग थोड़े समय में आंसर दे देते हैं वो लोग बहुत मतलब अच्छी बात है। तो बहुत ही फास्ट हो गए आप लोग यार, मतलब आप लोग का एग्जाम निकट है उसी हिसाब से आप फास्ट भी हो गए हो तो अच्छी बात है। तो बेसिकली अगर देखा जाए मोहिनीअट्टम जो है वो हमारा केरल का लोक नृत्य है, तो ऑप्शन नंबर इसका जो बी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उड़ीसा जो है आप सबको पता है, उड़ीसा की जो उड़ीसा के जो लोक नृत्य है वो ओडिसी है, और कर्नाटक का <clears throat> यक्षगान है, इसके अलावा तमिलनाडु का भरतनाट्यम है। समझ गए दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार आप सबके सामने है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ अवस्थित है? चलिए आप लोग बताइए, प्रसिद्ध बताइए प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? <clears throat> नेटवर्क इशू हो जाता है कभी कभी, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। तो चलिए इसका आंसर जो है वो आना शुरू हो गया है। प्रसिद्ध जो विरूपाक्ष मंदिर है वो बेसिकली कहाँ पर अवस्थित है? जी हाँ, ये अवस्थित है हम्पी, यानी कि कर्नाटक में अवस्थित है। तो ऑप्शन नंबर इसका जो ए है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन ए यानी कि हम्पी जो है कर्नाटक में अवस्थित है और इसकी स्थापना हरिवर और बुक्का ने किया था। समझ गए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच आप सबके सामने है, मथुरा कला स्कूल अब अपने शिखर पर पहुंचा, कब अपने शिखर पर पहुंचा? क्वेश्चन नंबर पाँच आप सबके सामने है, इसका आंसर दीजिए फटाक से। मथुरा शिखर कला स्कूल कब अपने मथुरा कला स्कूल कब अपने शिखर पर पहुंचा? चलिए इसका आंसर दीजिए। हम्म, तो लोग जवाब दे रहे हैं कुषाण काल, कुछ लोग बोल रहे हैं मौर्य काल। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर इसका जो डी है कुषाण काल, वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मथुरा कला स्कूल जो है कुषाण काल में अपने सर्वोच्च शिखर पर पहुंचा। इसमें लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग हुआ है। इस आदर्शवादी कला में सत्य और सौंदर्य को प्रधानता दी गई थी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन आप सबके सामने है, कौन सा गीत राधा और कृष्ण के देवत्व का गुणगान करता है? कौन सा गीत राधा और कृष्ण के देवत्व की गुणगान करता है? क्वेश्चन नंबर छः आप सबके सामने है। कव्वाली ऑप्शन में है, रामलीला है, गजल है और रसिया है। तो ये तो आप लोग ऑप्शन देख कर ही बता सकते हो यहाँ पर कौन सा आंसर करेक्ट हो सकता है। चलिए यहाँ पर तो ज़्यादा मतलब लोग गलत नहीं करेंगे, सब लोग बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। रसिया जो है, जो गीत है वो राधा कृष्ण के देवत्व के गुणगान का वर्णन करता है। बेसिकली उनकी प्रेम लीला और रासलीला पर आधारित है और उनके संयोग और वियोग दोनों का प्रयोग करते हैं इसमें। चलिए रामलीला आपको पता है, रामलीला राम के जीवन से संबंधित है। कव्वाली जो है ये सल्तनत काल में अमीर खुसरो ने शुरू की थी और इसमें दो पक्ष गान करते हैं। इसमें जवाबी गीत के माध्यम से दिया जाता है। समझ गए। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात आप सबका है, भारत में नवपाषाण काल गुफा चित्रकारी कहाँ मिलती है? क्वेश्चन नंबर सात आप सबके सामने है। कहा जा रहा है भारत में नवपाषाण काल गुफा चित्रकारी कहाँ मिलती है? क्वेश्चन नंबर सात आप सबके सामने है और आप लोग जवाब दीजिए क्वेश्चन नंबर सात का। चलिए क्वेश्चन नंबर सात के जो जवाब है वो आने शुरू हो गए हैं।
भारत में नवपाषाण काल गुफा चित्रकारी कहाँ मिलती है? चलिए बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पर भीम बटेका इसका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। भीम बटेका जो है भारत में नवपाषाण गुफा जो चित्रकारी है वो मध्य प्रदेश के भीम बटेका में मिलती है। मानव शरीर ढकने के लिए पशु चर्म, पत्तों एवं छालों का प्रयोग करता था, परंतु इस काल में उसने वस्त्र निर्माण सीख लिया था और भीम बटेका में प्रयुक्त रंग इस तथ्य की पुष्टि करते हैं। उसने वस्त्रों को रंगने की शुरुआत वहाँ पर कर दी थी। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर। तो कह रहा है आप सबसे, भारत कला भवन कहाँ स्थित है? भारत कला भवन कहाँ पर स्थित है? आप सबको कमेंट करके बताना है। भारत कला भवन कहाँ पर स्थित है? क्वेश्चन नंबर आठ आप सबके सामने है। भारत कला भवन कहाँ स्थित है? चलिए जवाब आने शुरू हो गए हैं इसके। तो भारत कला भवन जो है, जी हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। और भारत कला जो भवन है वो बेसिकली बनारस में अवस्थित है। तो ऑप्शन नंबर इसका जो बी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। तो कह रहा है प्राचीन काल में मध्य प्रदेश के कतिपय, माफ़ कीजिएगा, कह रहा है प्राचीन काल में मध्य प्रदेश के कतिपय साड़ी बुनकर लंबे नाखून रखते थे, उसमें चीरा लगाते थे ताकि धागों को मोड़कर बढ़िया किस्म की साड़ी बना सके। ये साड़ियाँ क्या कहलाती हैं? चलिए आंसर क्वेश्चन आपने पढ़ लिया, क्वेश्चन का आंसर दीजिए। ये साड़ियाँ क्या कहलाती थी या कहलाती हैं? मतलब कि लंबे नाखून रख करके चीरा, इसलिए लंबे नाखून इसलिए रखते थे जिससे वो चीरा लगा सके। चंदेरी है ऑप्शन में, ढकाई है, पटोला है और संबलपुरी है। तो यहाँ पर चलिए कुछ लोग बोल रहे हैं बी, हाँ कुछ लोग प्रॉपर पटोला, पटोला नहीं भाई, यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो ए है चंदेरी, वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चंदेरी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो जिन्होंने भी ऑप्शन दे दी, ए दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस आप सबके सामने है, उपनयन समारोह से क्या तात्पर्य है? क्वेश्चन नंबर दस आप सबके सामने है, कह रहा है उपनयन समारोह से क्या तात्पर्य है? क्वेश्चन नंबर नौ आप सबके सामने है, उपनयन, उपनयन समारोह जो होता है बेसिकली उपनयन संस्कार जो होता है क्या होता है? इसको हम लोग यज्ञोपवीत पवित्र संस्कार के नाम से भी जानते हैं। चलिए यज्ञोपवीत संस्कार के नाम से जानते हैं। यहाँ पर चलिए बहुत सारे लोग इसका करेक्ट आंसर नहीं दे पा रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ इसका जो ऑप्शन सी होगा ये करेक्ट होगा। बच्चे को पवित्र जनेऊ धारण कराया जाता है, यही उपनयन समारोह कहलाता है। समझ गए दोस्तों। और प्राचीन समय से आज के समय में इस संस्कार का स्वरूप बिल्कुल बदल चुका है। पहले इस संस्कार को शुद्धिकरण संस्कार के रूप में जानते थे, जिसके उपरांत शिष्य गुरु के साथ आश्रम में रहकर शिक्षा ग्रहण करते थे। इस संस्कार के उपरांत बालकों को द्विज कहा जाता था। पहले यह अनिवार्य नहीं था, परंतु कर्मकांड में इसे अनिवार्य कर दिया गया तथा सामान्यतः विवाह पूर्व किया जाने लगा। समझ गए? अब तो समझ गए, बिल्कुल बिल्कुल बदल ही गया इस समय।
चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। तो यहाँ पर कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनना है। तो यहाँ पर कूट एक बार देख लीजिए, फिर इसका आंसर देख लेते हैं आप सबके सामने यहाँ पर। चलिए यहाँ पर चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो ऑप्शन है वो नीचे चला जा रहा है। एक बार क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिए। हिंदू, देखिए बहुत आसान है, हिंदू को मिलाना है, मुस्लिम को मिलाना है, सिख को मिलाना है, ईसाई को मिलाना है। तो देखिए पहले का क्या हो जाएगा, चलिए आप लोग ये करके तो दीजिए, ए का क्या हो जाएगा, ए का क्या हो जाएगा, जी हाँ ए का यहाँ पर ऐसे मिलाते हैं। चलिए ए का लोग बोल रहे हैं फोर फोर, चलिए जी हाँ सनातनी और आर्य समाजी हो जाएगा ए का। अब बात करते हैं मुसलमान यानी कि बी का। बी का देखिए बहुत आसान है, सब लोग आंसर बिल्कुल सही दे रहे हैं, सिया और सुन्नी, तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अब बात करते हैं सी ऑप्शन का, सिख। चलिए सिख का जवाब दीजिए, सिख। चलिए बहुत ही आसान है ये तो, आप लोग सब टिक कर ले जाओ। सिख का क्या हो जाएगा, निरंकारी और नामधारी, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब बात करते हैं लास्ट ईसाई, तो ये आपका इसी से मिल जाएगा। तो जी हाँ, जितने भी लोगों ने ये सोचा था वो लोग बिल्कुल करेक्ट हैं। चलिए आते हैं क्वेश्चन बारह पर। तो क्वेश्चन बारह आप सबके सामने है, रामायण में मांडवी किसकी पत्नी थी? रामायण में मांडवी किसनी किसकी पत्नी थी? चलिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी लोग जानते होंगे, जो लोग रामायण अच्छे से देखे होंगे वो लोग पता ले जाएंगे किसकी पत्नी का नाम मांडवी था। क्वेश्चन नंबर बारह आप सबके सामने है, रामायण में मांडवी किसकी पत्नी थी। चलिए ये आखिरी क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को ख़त्म होने से पहले इसका आंसर आप लोग दीजिए, तब तक मैं आपको कुछ बता देता हूँ कि आज का जो ये लाइव टेस्ट था ये बहुत छोटा इसलिए था क्योंकि भारतीय संस्कृति से इतने ही क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको कराया। इसके अलावा रात को दस बजे आज लाइव टेस्ट होगा। कितने बजे लाइव टेस्ट होगा आपका? दस बजे लाइव टेस्ट होगा, तो आप लोग दस बजे तैयार रहिएगा। इसके अलावा आप लोग कमेंट करके आपको ये बताना है कि आप लोग एक बार कम से कम देख, दिन वाला जो टाइमिंग वो फिक्स नहीं हो पा रहा है, तो आप लोग कमेंट करके बता दो दिन में आप लोग लाइव टेस्ट कब रखना चाहते हैं। उसी हिसाब से मैं जो ज़्यादातर जहाँ पर बहुमत होगा उस हिसाब से मैं दिन वाला लाइव टेस्ट रख दूँगा, क्योंकि अभी इधर उधर हो जा रहा है, लोग कभी कुछ टाइम कभी किसी टाइम। तो आप लोग कमेंट करके बता देना कि आप लोग को दिन वाला जो लाइव टेस्ट है वो कितने टाइम चाहिए। यहाँ पर रात वाला तो फिक्स हो गया दस बजे, दिन वाला भी आप लोग एक बार कमेंट करके बता दीजिएगा। तो चलिए आज के इस लाइव टेस्ट को यहीं पर ख़त्म करते हैं। तो रामायण में मांडवी जो है ऑप्शन ए यानी कि भरत जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लाइव टेस्ट को यहीं पर सब ख़त्म करते हैं। आप ही सभी को बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद जय भारत। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में या नेक्स्ट लाइव सेशन में। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।